पारिवारिक सुख प्राप्ति के लिए, धन संपत्ति प्राप्त करने के लिए, बड़े से बड़े कर्जे को उतारने के लिए, घर में बढ़ रहे कलह को दूर करने के लिए, पति पत्नी के बीच के प्रेम को बढ़ाने के लिए, अपने मनपसंद प्रेमी से शादी रचाने के लिए आप ये अभिमंत्रित पोटली होली पर अपने घर पर स्थापित करें और देखिएगा भगवान का चमत्कार। ये पोटली मंगाने के लिए आप दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। दर्शकों, ये पोटली विद्वान ब्राह्मणों द्वारा अभिमंत्रित की गई है, जिसका चमत्कारिक फल आपको जरूर मिलेगा।
जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका sarthi trishla के साथ। कैसे हैं आप लोग? होलिका दहन हो और मैं पति पत्नी के लिए या फिर प्रेम विवाह करने के लिए कोई उपाय ना बताऊं, ऐसा कैसे हो सकता है? मेरी होली अधूरी रह जाएगी, मेरे व्यूअर्स का दिल बेचारों का टूट जाएगा, ऐसा तो मैं काम कभी कर ही नहीं सकती। क्षमा करें, बिल्कुल भी नहीं। चलिए, होली पर शीघ्र विवाह के लिए, प्रेम विवाह के लिए कुछ अचूक उपाय और पति पत्नी के रिश्ते को और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए आपकी सारथी के महा उपाय। चलिए, मैं आपकी एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। लेकिन उससे पहले चूंकि आपकी सारथी हूँ, इसलिए आपको कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत बताने चली आती हूँ। जो लोग शीघ्र विवाह करना चाहते हैं या प्रेम विवाह करना चाहते हैं, उन्हें आज के दिन क्या करना चाहिए, सबसे पहले वो नोट कर लीजिए। आपको एक बेलपत्र लेना है। बेलपत्र बहुत आराम से आजकल मिल पा रहा है। आपको एक बेलपत्र लेना है, उसके ऊपर आपको चंदन से ओम लिखकर शिवजी के मंदिर में चढ़ा देना है और साथ में आपको मखाने की बनी हुई खीर शिवजी को आज के दिन अर्पित करनी है। और ये कार्य आप पूर्णिमा के दिन करेंगे क्योंकि उस दिन विशेष पूर्णिमा है, तो आपको ये कार्य पूर्णिमा के दिन करना है जिस दिन होलिका दहन होती है। होलिका दहन के वक्त आप अगर मन चाहे वर से अगर आप विवाह करना चाहते हैं तो सात पान के पत्ते ले लीजिएगा, साबुत सात पान के पत्ते ले लीजिएगा। हर पत्ते के अंदर घी में डुबोकर एक बताशा रखिएगा और उसके अंदर घी में डुबोकर दो लौंग लगा दीजिएगा। सात पान के पत्तों को एक एक अग्नि के फेरे के साथ अग्नि में स्वाहा कर दीजिएगा और हर बार उस व्यक्ति का नाम लीजिएगा जिससे आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं। अगर कोई नहीं है जिससे आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं, शीघ्र विवाह चाहते हैं, तो ये काम लड़के या लड़कियां कोई भी कर सकते हैं। बस ये बोल दीजिए कि मेरे को मेरा मनवांछित वर प्राप्त हो जो मेरे जीवन को सुख और समृद्धि के साथ मेरे साथ बिता सके।
अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी love marriage हो जाए और घर वाले उस love marriage के लिए शीघ्र अति शीघ्र मान जाएं, तो आपको क्या करना चाहिए? ग्यारह गोमती चक्र आपको लाल सिंदूर में डुबोकर, और लाल सिंदूर रूखा होगा, सूखा होगा, बिल्कुल भी गीला नहीं करेंगे आप, लाल सिंदूर में डुबोकर यानी कि बहुत अच्छी से उसके अंदर डालकर आपको जलती हुई अग्नि में आपको भस्म करना है। और करते समय आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जिससे आप विवाह करना चाहते हैं और माँ पार्वती जी से आपको अनुग्रह करना है कि मेरी शादी में जो भी विघ्न आ रहे हैं, मेरे घर वाले नहीं मान रहे हैं, उन्हें मना दीजिए और मेरा विवाह इस लड़के से करा दीजिए। अगर आप ये चाहते हैं कि आपके जीवन में कोई भी किसी भी तरह की परेशानियां आपकी विवाह में ना खड़ी हो, ना लड़का कभी मना करे, ना लड़के के घर वाले मना करें और ना आपके घर वाले मना करें, किसी भी तरह की कोई विघ्न आपकी love marriage में ना आए, तो आपको क्या करना चाहिए? आपको होलिका दहन वाली रात्रि में माँ लक्ष्मी जी का मंत्र जाप करना चाहिए और साथ ही साथ में आपको पांच गोमती चक्र एक चांदी की कटोरी के अंदर या एक चांदी की डिब्बी के अंदर थोड़ा सा इत्र लगाकर रख देना चाहिए। उस व्यक्ति का नाम एक पेपर पे लिखकर उसी डिब्बी में आपको रख देना चाहिए और पीले कपड़े में अगले दिन बांधकर आपको अपने पास सुरक्षित रख लेना चाहिए। जब आपका विवाह उस व्यक्ति से तय हो जाए या जब आपका विवाह उस व्यक्ति से हो जाए तो आपको ये सारी सामग्री ले जाकर माँ लक्ष्मी जी के मंदिर में चढ़ा आनी चाहिए। अगर पति पत्नी चाहते हैं कि उनके रिश्ते में मजबूती आ जाए, अगर पति पत्नी ये चाहते हैं कि उनका रिश्ता और ज़्यादा मजबूत हो जाए, तो आज के दिन आपको क्या कार्य करना चाहिए? आपको एक लाल कपड़ा लेना चाहिए, उसके ऊपर लाल चूड़ी रखकर, लाल सिंदूर और बिंदी रखकर आज के दिन माँ गौरी या माँ दुर्गा जी के मंदिर में ज़रूर भेंट करनी चाहिए। आज के दिन आपको सत्यनारायण जी की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। आज के दिन आपको छोटी लड़कियों को खीर बनाकर ज़रूर खिलानी चाहिए। आज के दिन आपको कच्चा दूध शिव जी के ऊपर ज़रूर अर्पित करना चाहिए। आज के दिन आपको जलती हुई अग्नि के अंदर पांच लघु नारियल, पांच पीली कौड़ी और पांच गोमती चक्र ज़रूर आपको स्वाहा करने चाहिए। और ये आपको विशेष माँ गौरा से प्रार्थना करनी चाहिए कि जिस तरह शिवजी और आपकी जोड़ी है उसी तरह मेरे और मेरे पति की जोड़ी हमेशा बनी रहे, ये आप मुझे आशीर्वाद दीजिए। जो पत्नियां चाहती हैं कि उनके पति उनके साथ रहें, उन्हें कभी दूर ना करें अपने आप से और उनका रिश्ता और ज़्यादा मजबूत हो जाए, उन्हें आज की रात्रि में गुलाब का इत्र लेना चाहिए। माँ भगवती के मंत्र से इसे सिद्ध कर लेना चाहिए और कम से कम ग्यारह माला आपको कोई भी मंत्र का जाप करना चाहिए।
आप 11 मंत्र जाप करने के बाद इस इत्र को थोड़ा सा कपड़े पर लगाकर आप अपने पति, जहाँ पर आपके हस्बैंड सोते हों, उस तकिए के नीचे रख दीजिए। देखिएगा वो आपकी बात भी सुनने लगेंगे और आपके प्रति उनका आकर्षण भी बढ़ जाएगा। ये रात्रि बहुत सिद्ध रात्रि होती है, इसलिए इसको ज़रा भी आप खराब मत कीजिएगा। आज की रात्रि अगर आप माँ दुर्गा जी के किसी भी मंत्र के साथ जल को अभिमंत्रित करके अगले दिन अपने हस्बैंड को पिला देती हैं तो इससे भी वो आपकी तरफ आकर्षित ज़रूर हो जाते हैं। लाल रंग के गुलाल के अंदर अगर आप दो गोमती चक्र डालकर अपने बेडरूम के नॉर्थ में रख देते हैं तो ऐसा करने से भी आप दोनों के बीच के रिश्ते बहुत ही ज़्यादा मजबूत और बहुत ही ज़्यादा प्रेम से बंध जाते हैं। तो चलिए भाई, आज के लिए बस इतना ही। फिर आऊंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। अपने इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर्स पे संपर्क कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं या मैसेजेस कर सकते हैं। चलिए चलती हूँ, फिर आऊँगी। होली की रात्रि बिल्कुल भी खाली मत जाने दीजिएगा। बहुत सारे अचूक उपाय बताई हैं, ज़रूर करिएगा ताकि आपके घर में हमेशा बरकत, सुख, समृद्धि बनी रहे। चलिए फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
पारिवारिक सुख प्राप्ति के लिए, धन संपत्ति प्राप्त करने के लिए, बड़े से बड़े कर्जे को उतारने के लिए, घर में बढ़ रहे कलह को दूर करने के लिए, पति पत्नी के बीच के प्रेम को बढ़ाने के लिए, अपने मनपसंद प्रेमी से शादी रचाने के लिए आप ये अभिमंत्रित पोटली होली पर अपने घर पर स्थापित करें और देखिएगा भगवान का चमत्कार। ये पोटली मंगाने के लिए आप दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। दर्शकों, ये पोटली विद्वान ब्राह्मणों द्वारा अभिमंत्रित की गई है, जिसका चमत्कारिक फल आपको जरूर मिलेगा।
अगर बीमारियां आपसे दूर जाने का नाम नहीं ले रही हैं, गृह कलेश अब आपके घर और आपके दिमाग पर भी हावी हो रहा है, तो Sarthi Trishla से जानिए अपनी हर परेशानी का सरल एवं सटीक समाधान।
यंत्र चले ना तंत्र मंत्र, न रहे दुखों का घेरा, हर परेशानी का समाधान आसानी से होगा जब हो भक्तों के साथ Sarthi Trishla आशीर्वाद तेरा।
अब Sarthi Trishla के इंस्टाग्राम अकाउंट, facebook पेज और यूट्यूब चैनल से जुड़कर एक क्लिक पर पाएं अपनी छोटी से बड़ी सभी शंकाओं का समाधान। कुंडली नहीं है तो परेशान ना हो, परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक कुंडली बनवाएं। भविष्यवाणी और पूर्वानुमान जानें सारथी माँ त्रिशला से। संपर्क करें 9828923301।